Hi guys welcome back to the channel again और गाइस आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि गाइस आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ जो कि WhatsApp की तरफ़ से आ रही है गाइस जी हाँ गाइस फेसबुक ओन कंपनी जो कि WhatsApp है गाइस जहाँ पे ग्रुप कॉलिंग उन्होंने इंक्रीज़ करने के लिए पूरी प्लानिंग कर लिया है गाइस अभी तक हम सभी को पता है गाइस कि जो WhatsApp ग्रुप कॉलिंग होती है वीडियो कॉलिंग जो होती है, वहाँ पे सिर्फ़ चार लोग एक दूसरे से वीडियो कॉल के थ्रू बात कर सकते हैं। लेकिन अब WhatsApp ऐसा फीचर बना रहा है गाइस ऐसा एक सॉफ्टवेयर बना रहा है जहाँ पे more than four people video calling पे बात कर पाएँगे। तो क्या है एग्जैक्टली ये सब? तो इस वीडियो तो ज़रूर देखिएगा गाइस एंड तक, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस WhatsApp जो कि फेसबुक ओन्ड कंपनी है, यहाँ पे गाइस हम सभी को पता है कि गाइस कोरोना वायरस चल रहा है अभी और सब अपने अपने घरों में बैठे हैं। कुछ लोग घर से काम कर रहे हैं, कुछ लोग नहीं कर पा रहे हैं, कुछ लोग अपने परिवारों से बात कर रहे हैं, पूरे दिन में अपना टाइम स्पेंड करते हैं। यहाँ पे गाइस ये फीचर जो अब निकल के आने वाला है WhatsApp की तरफ़ से, जहाँ पे आप चार लोगों से ज़्यादा बात कर सकेंगे वीडियो कॉल के थ्रू। यहाँ पे अभी WhatsApp ने एक लिमिट रखी हुई थी कि चार से ज़्यादा लोग बात नहीं कर पा रहे थे ग्रुप कॉलिंग में वीडियो कॉल के थ्रू। लेकिन अब WhatsApp ऐसा सॉफ्टवेयर बना रहा है, हालाँकि अभी ये सॉफ्टवेयर नाम नहीं आया आगे कि WhatsApp एग्जैक्टली क्या बना रहा है या क्या प्लानिंग कर रहा है। लेकिन यहाँ पे जो रिपोर्ट आई है इस डब्ल्यू ए बीटा इन्फॉर्मे इन्फो की, जो कि WhatsApp का ऑफिशियल रिपोर्टर है, यहाँ पे इन्होंने बताया गया इसकी WhatsApp जो है वो वर्क कर रहा है इन चीज़ों पे और बहुत ही जल्दी ये लिमिट हटाने की पूरी प्लानिंग कर रहा है। यहाँ पे WhatsApp ने ये भी बता दिया इसकी जैसे ही ये फीचर आएगा तो वो ऑफिशियली अनाउंस कर देंगे और सभी को अपना एंड्रॉयड और आईओएस यूज़र्स को ऐप स्टोर पे जाके लेटेस्ट वर्जन जो होगा वो अपडेट करना पड़ेगा ताकि वो ये फीचर यूज़ कर पाएँ। इसके अलावा अगर ये भी बता दूँगा इसकी अभी इंडिया के अंदर ये भी आ रही है और बहुत सारी कंट्रीज़ में कि जो जूम वीडियो कॉलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर नहीं है, तो उसे यूज़ मत करिएगा इस, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा साइबर क्राइम्स हो सकते हैं इसके थ्रू। तो जो लोग घर से काम कर रहे हैं या फिर जो वीडियो कॉल्स पे अपने ऑफिसेज में अपने सीनियर से बात कर रहे हैं, वो स्काइप या फिर हैंगआउट का इस्तेमाल करिए, यानी कि जूम का इस्तेमाल मत करिए, क्योंकि इससे इतना सिक्योर नहीं माना गया है गाइस। इसके अलावा गाइस ये भी बता दूँगा कि यहाँ पे जो WhatsApp है वो काफ़ी सिक्योर माने गए हैं इन चीज़ों में, ग्रुप कॉलिंग या फिर अगर आपको कहीं भी पूरी दुनिया में बात करनी है। हालांकि अभी कुछ टाइम पहले 12 सिक्योरिटीज़ ऐसे निकल के आई थी जो कि WhatsApp बिल्कुल फेल हो गया था उन्हें, लेकिन अब WhatsApp ने उसे रिजॉल्व कर दिया है और वो नहीं चाहता है गाइस कि ये फ़ीचर लाने से पहले वो कोई बग इश्यूज़ लेकर आए, तो इसलिए वो कह रहा है कि मैं हम काम कर रहे हैं उस पर, जैसे ये फ़ीचर आएगा। लेकिन गाइस आप सोचिए कि जब ये फ़ीचर आएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है हम सभी के लिए। गाइस आपका क्या कहना है गाइस, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अपनी राय को। So until next time guys, good bye.